Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हमने जीव विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को लिया है, जिनमें से आज हम 20 प्रश्नों को देखेंगे। और ये जो प्रश्न हमने लिए हैं वो आपकी सी टेट या अदर किसी भी स्टेट का आप टीटी दे रहे हैं उसके लिए, या फिर आप सुपर टीटी की तैयारी कर रहे हो, या फिर इसके अलावा भी आप किसी भी तरह के एग्जाम को दे रहे हैं, तो यहाँ पे हमने जो प्रश्न लिए हैं इनसे संबंधित आपको इक्का दुक्का प्रश्न उनमें जरूर मिल जाएगा। और ख़ास तौर से टीटी और सुपर टीटी के क्वेश्चन तो आपको ज़्यादातर से यहीं से मिलेंगे। तो यहाँ पे ये जो आप प्रश्नों को देख रहे हैं वो वन लाइनर क्वेश्चन है, यानी कि आपको चार ऑप्शन नहीं है वरन एक राइट आंसर आपको दिया गया है। और यहाँ पे हम 20 प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए एक एक करके इन प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है कि जीव विज्ञान का पिता तथा जंतु विज्ञान का जनक। आप यहाँ पे इसे कह सकते हैं कि जीव विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है, या फिर आपका प्रश्न बन सकता है कि जंतु विज्ञान का जनक या पिता किसे कहा जाता है। तो जीव विज्ञान कहें या जंतु विज्ञान कहें, बात एक ही है, एक ही सब्जेक्ट के लिए है। तो किसे कहा जाता है? तो वो अरस्तु को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि मानव त्वचा की ऊपरी परत क्या कहलाती है? तो मानव शरीर में जो ऊपरी त्वचा होती है इसे हम एपिडर्मिस कहते हैं। ये आपका उत्तर हुआ। अगला क्वेश्चन है कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? जो कोशिका होती है उसका पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो वो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? आपको ये बताना है कि पचे हुए भोजन का जो अवशोषण बचता, अवशेष बचता है, वो अवशोषण कहाँ होता है? तो वो छोटी आंत में होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे, लार में मुख्य रूप से पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? यानी कि आपके जो लार में एंजाइम पाया जाता है वो कौन सा एंजाइम है? तो वो टाइलिन नामक एंजाइम लार में पाया जाता है। अगला जो प्रश्न है, दूध को फाड़ने या फिर थक्का बनाने का कार्य कौन करता है? जब आप दूध निगल लेते हैं तो देखते हैं अगर इत्तेफाक से अगर तुरंत अपच होती है तो आपने देखा होगा कि वो थोड़ा सा फट सा जाता है, तो वो किस वजह से होता है? दूध का फटना या फिर उसका थक्का बनना, वो रेनिन की वजह से होता है जो आपकी बॉडी में है। अगला क्वेश्चन है, पित्त का निर्माण कहाँ होता है? तो पित्त का निर्माण यकृत में यानी कि लीवर में होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो वो यकृत है यानी कि लीवर। देखिए जब आप एग्जाम कोई हिंदी में भी देते हैं तो भी वहाँ पे लीवर लिख देता है, और कभी-कभी ये लीवर हिंदी में लीवर लिखा रहेगा, कुछ इस तरीके से लिखा रहेगा लीवर, या फिर वो यकृत लिख दे। तो आपको यकृत और लीवर दोनों ही पता होना चाहिए कि होना चाहिए, वरना एग्जाम में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि। देखिए सबसे पहली ग्रंथि कौन सी है? यकृत, और उसके बाद जिसका नंबर आता है वो अग्नाशय है, जिसे हम पैनक्रियाज भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे, इंसुलिन की खोज कब और किसने की थी? तो इंसुलिन की वेंटिक एम वेस्ट ने इसकी खोज की थी और ये खोज 1921 ईस्वी में की गई थी। अगला प्रश्न है, आरबीसी को किसके द्वारा नष्ट किया जाता है? तो यकृत के द्वारा आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स को समाप्त किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, अगला प्रश्न है, शरीर को ऊर्जा किस विटामिन के द्वारा प्राप्त होता है? यानी कि शरीर जो स्फूर्ति आपकी जो ऊर्जा बनी है वो किस विटामिन के कारण होता है? तो वो कार्बोहाइड्रेट से शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है, कौन से विटामिन जल में घुलनशील है ना? कौन से विटामिन है जो जल में घुल जाते हैं? तो बी सी आपके विटामिन वो हैं जो जल में घुल जाते हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर को कितने प्रकार की प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो मनुष्य के शरीर को कुल 20 प्रकार के प्रोटीन की आवश्यकता होती है, जिसमें से वो 11 प्रोटीन उसकी बॉडी बनाता है, 9 प्रोटीन्स को वो बाहर से लेता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे, विटामिन की खोज कब और किसने की थी? तो विटामिन की खोज फंक ने 1911 ईस्वी में की थी। अगला प्रश्न है, कौन से विटामिन वसा में घुलनशील है? तो विटामिन ए डी ई के यानी कि अडैक आपके वसा में घुलनशील विटामिन है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है कि बच्चों में क्वाशियोरकर यानी कि क्वासरकोर भी इसे कहते हैं और मरास्मस की बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है? और ये दोनों बीमारियां जो हैं वो बच्चों में होने वाली बीमारियां हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और ये किससे, किस कमी से होती है? तो वो प्रोटीन की कमी के कारण ये दोनों बीमारियां बच्चों में होती है, जिसमें बच्चों के हाथ पैर दुबले हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, अस्थियों तथा दांतों के निर्माण में कौन सा विटामिन सहायता करता है? यानी कि आपके जो हड्डियां विकास करती हैं और जो आपके दांत विकास करते हैं तो उनमें किस प्रकार के विटामिन सहायक होते हैं? तो कैल्शियम तथा फास्फोरस हड्डियों और दांतों के निर्माण में मजबूती के लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं। अगला प्रश्न है, रक्त में हीमोग्लोबिन बनाने में कौन सहायता करता है? तो लोहा, जो हीमोग्लोबिन की कमी को पूरा करता है। अगला प्रश्न और आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न है, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम थाइमीन है। तो यहाँ से ये आपके 20 प्रश्न कंप्लीट हुए। इसके आगे के जो और प्रश्न हैं जिसे हम अगली वीडियो में कंप्लीट करेंगे। आपको ये प्रश्न कैसे लगे एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।